तो यह हमारा second part है तो इससे पहले हमने first part discuss किया था उसमें कुछ important personalities हमने discuss की थी अगर आपने first part नहीं देखा है तो उसका link में यहां ibox में देदूँगा तो आप यहां पे जाके उसको देख सकते हैं तो यह second part है तो इसमें कुछ important जो बच गये थी हमारी personality वो हम discuss करेंगे तो guys अगर अभी तक आप चैनल में नहीं है तो चैनल को subscribe जूरूर कर देजिगा और बैल आइकन को प्रेस कर देजिगा ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसकी notification आपको मिल जाएगी तो चैनल को जू कोई क्यूरी है कुछ पूछना चाते हैं तो आप नीचे comment section में comment भी कर सकते हैं तो friends चलिए start करते हैं आज की discussion को तो सबसे पहले देखते हम important rulers of Jammu and Kashmir तो Jammu and Kashmir के important rulers के बारे में हम देख लेते हैं तो उनके बारे में थुल detail हम देखते हैं सबसे पहले हैं महराजा गुला गुलाब सिंग तो इनके बारे में हम देख लेते हैं कौन थे ये he was the founder of royal dogra dynasty तो ये founder थे dogra dynasty के and first maharaja of the princely state of Jammu and Kashmir during British राज तो British राज में महराजा गुलाब सिंग जो थे वो थे first maharaja थे of princely state of Jammu and Kashmir तो Jammu and Kashmir के पहले महराजा थे under the British राज तो British राज में पहले महराजा कौन थे महराजा गुलाब सिंग तो इस तरह का MCQ भी पुछा जा सकता है आपको options दे दिये जाएंगे और आपको इस तरह का question पूछ दिया जाएगा कि who was the first maharaja of the princely state of Jammu and Kashmir during British rule तो correct answer क्या है महराजा गुलाब सिंग next day गुलाब सिंग वस बॉन इना हिंदू जम्वाल डोगरा राजपूत फैमिली तो ये जम्वाल डोगरा राजपूत फैमिली में इनका बर्थ हुआ था on June 1822 तो June 1822 में he crowned himself as the king of Jammu and Kashmir on the bank of चिनाव रिवर तो 1822 में महराजा गुलाब सिंग ने आपने आपको खुद राजपूत बनाया था Jammu and Kashmir का on the bank of चिनाव रिवर तो चिनाव रिवर के बैंक में इनकी जो सेर्मेनी हुई थी ताजपूशी हुई थी वो हुई थी 1822 में जून में on June 1822 में bank of रिवर चिनाव तो इससे भी एक MCQ बन सकता है तो ये भी याद रखे कहां हुई थी on the bank of चिनाव रिवर और कब हुई थी 1822 में गुलाब सिंग managed to preserve and expand his kingdom which was maintained by his successor until the Pakistani invasion of 1947-48 तो गुलाब सिंग थे इन्होंने manage किया था और preserve किया था जो अपना kingdom था और इनके जो आगे successor थे उन्होंने भी maintain करके रख रहा था डोगरा kingdom को जब तक पाकिस्तान invasion नहीं करता 1947 में जब पाकिस्तान ने invasion किया था तब तक इन्होंने properly maintain करके रखा था डोगरा रूल को जमू और कश्मीर में तो इन्होंने कितनी देर राज किया था इन्होंने 11 साल तक राज किया था जमू और कश्मीर में महराजा गुलाब सिंग ने तो इन्होंने 11 साल रूल किया था और इनका crown इन्होंने खुद को राजा बनाया था कब 1822 में bank of चिनाव river में और ये born हुए थे हिंदू जंबाल डोगरा फैमली में तो next देखते गुलाब सिंग ने negotiate किया था इन्होंने between Sikh and British तो British और Sikh के बीच war हुई थी Anglo-Sikh war उसमें जो महराज गुलाब सिंग थे उन्होंने negotiation की थी in the treaty of Lahore तो ये भी important है treaty of Lahore ये कब हुई थी 9th March 1846 को तो इन्होंने treaty of Lahore में negotiation किया था after first Sikh war तो इन्होंने pay किया था 750,000 pounds तो 750,000 pounds इन्होंने pay किया था East India company को to take Kashmir from Punjab government तो कश्मीर को लेने के लिए इन्होंने 750,000 pounds पे किये थे East India company को इस्ट इंडिया company को इन्होंने 750,000 पे किया था फिर उन्होंने Punjab government से कश्मीर को ले लिया था तो जो treaty of Amritsar थी उसमें 10 articles थे तो ये भी important है कि कितने articles थे treaty of Amritsar में तो treaty of Amritsar में थे 10 articles और 15 March 1846 को British government ने conferred किया था ही as the title of Maharaja तो गुलाब सिंग को Maharaja का title किसने दिया था British government ने कब दिया था 15 March 1846 1846 में 15 March को जो British government थी उन्होंने गुलाब सिंग जी को title दिया था महराजा का उसके बाद उनको कहा जाने लगा महराजा गुलाब सिंग तो ये फाउंडर थे दर्मर्थ ट्रस्ट के इनने दर्मर्थ ट्रस्ट फाउंड किया था और ये फाउंडर थे नू टाउन एट परमंडल तो नू टाउन परमंडल के भी यह फाउंडर थे महराजा गुलाब सिंग तो यह था महराजा गुलाब सिंग के बारे में कुछ important तो बापस देख लेते हम एक बार तो यह founder थे डोगरा dynasty के इनका birth हुआ था हिंदू जंबाल डोगरा family में और coronation कब हुआ था इनका 1822 को bank of चिनाव रिवर और इन्हों ने जो rule किया था वो किया था 11 years तक जमु और कश्मीर में रूल किया था और इन्होंने negotiation किया था इन ट्रीटी अफ लहोर और 9 March 1846 को और 750,000 pounds इन्होंने जो इस इंडिया कंपनी को दिये थे कश्मीर के लिए और जो ट्रीटी अफ अमरिसर थी इसमें 10 आर्टिकल्स थे और जो ट्रीटी अफ लाहोर हुई थी इन्होंने 750,000 pounds में कश्मीर को लिया था उसके साथ-साथ इन्होंने जो गोर्मेंट थी इस्ट इंडिया कंपनी उनको हर साल ये क्या देते थे अमरी और इन्होंने प्रेजेंट करते थे एक होर्स और 12 गोर्स जो पीर्स औफ गोट्स और उसमें 6 m2 और 6 females होती थी और उसके साथ-साथ वह देते थे 3 पीर्स अफ कश्मीरी शौ्रस तो हर साल में एक होर्स देते हे 12 गोर्स Quan देते हे 6 six male six female और देते थे three pairs of कश्मीरी शॉल्स और कश्मीरी शॉल्स भी देते थे ब्रिटिश गवर्मेंट को तो यह था important महाराजा गुलाब सिंग के बारे में इसके बार नेक्स देखते हैं रन्वीर सिंग तो नेक्स है हमारे रूलर रन्वीर सिंग इनका बर्थ हुआ था अगस 1830 में और इनकी डेथ हुई जी 12 सेप्टमबर 1885 में तो यह हैं महाराजा रन्वीर सिंग तो यह जमु और कश्मीर के महाराजा रहे अंटिल his death in 1885 तो जब तक इनकी death होती तो ये राजा ही थे जमू और कश्मीर के तो रनवीर सिंग को थे? थर्ड संथ थे महाराजा गुलाब सिंग के तीसरे बेटे थे रनवीर सिंग the founder of जमू और कश्मीर state state के founder थे जो महाराजा गुलाब सिंग तो रनवीर सिंग ने जो ये थर्ड लिया था महाराजा गुलाब सिंग से कब लिया था जब उनकी जो healthy वो खराब हो गई थी और वो ये राज्य नहीं चला सकते थे तो उन्होंने जो राज्य था अपना ये आगे दे दिया गुलाब सिंग जी ने किसको दे दिया रनवीर सिंग जी को तो जब उनकी health खराब हुई तो उन्होंने अपनी position ट्रांसफर कर दी अपने जो third son था रनवीर सिंग उनको transfer कर दी जब उनकी health खराब हो गई तो जो रनवीर सिंग थे इन्होंने बहुत काम किये थे स्टेट में इन्होंने एस्टेबलिश किया था modern judiciary system को तो modern judiciary system को जम्मों और कश्मीर में लाने वाले कौन थे रनवीर सिंग तो ये भी एक important MCQ बन सकता है तो रनवीर सिंग जी ने लाया था modern judiciary system civil or criminal laws were compiled into रनवीर penal court during his reign तो इन्होंने ही लाया था रनवीर penal code जो कि हमारी स्टेट में था पहले RPC तो RPC का मतलब था रनवीर penal code तो civil or criminal laws थे उनको compile करके इन्होंने मना दिया था रनवीर penal code तो ये भी लाया था महाराजा रनवीर सिंग जी ने और रनवीर सिंग जी थे जो जे स्कॉलर थे संस्क्रीट और पर्शियन लेंगवेज गे और उन्होंने बहुत सी बुक को ट्रांसिलेड भी किया था महाराजा रनबीर सिंग जी का जनम हुआ था रामगड में जनम हुआ था और जमुएर कश्मीर में और अगस्त कब हुआ था अगस्त 1830 में इनका जनम हुआ था रामगड में और ये थर्ड संथ थे महाराजा गुलाब सिंग जी के इनकी जो मदर थी रकवाल महराणी वाज़ तो इनकी जो मदर थी वो गुलाब सिंग जी की फर्स्ट वाइफ थी और जो रनवीर सिंग थे इनको अडॉप्ट किया था राजा सुचेद सिंग जो राजा सुचेद सिंग थे उन्होंने रनवीर सिंग को अडॉप्ट किया था क्योंकि वो उनके अंकल थे उनका कोई बेट तो इने लेली रनवीर सिंग जी ने तो इनके पास आगई वो सारी जागीर्स, जो इनके अंकल राजा सुचेध सिंग जी किए इसके बारच सेपरेट डिपार्टमेंट, प्र सेपरेट डिपार्टमेंट बनाए इन्हों ने फॉरां चाहरं आफेर्स के लिए व्य शीविल अ महराजा रनवीर सिंग तो रनवीर सिंग ने लाई सिल्क फैक्टरी यह आल्सो पर्मोटेड इट्स ट्रेड उन्हें ट्रेड को ही पर्मोट किया दे शॉल इंडस्ट्री फ्लरिश्ट दियूरिंग इस रेंड विच प्रोवाइड employment and a minimum income to his subjects तो जो शॉल इंडस्ट्री है वो इनी के टाइम फ्लरिश हुई रनवीर सिंग जी के टाइम में फ्लरिश हुई स्टेट में जिसकी मदद से बहुत से लोगों को employment भी मिला तो शॉल इंडस्ट्री भी इन्हों ने लाई और जो सिल्क फैक्ट्री है वो भी लाई मारजा रनवीर सिंग ने इन्होंने donate किया 1 lakh to university of Punjab तो university of Punjab को इन्होंने 1 lakh donate किया था at the time of its establishment जब वो establish हो रही थी 1882 में तब उन्होंने 1 lakh donate किया था university पंजाब को in return इनको क्या मिला था first fellowship मिला था university के तो ये university के first fellow थे मारजा रनवीर सिंग तो ये भी एक important question यहां से आ सकता है first fellow कोन थे university या पंजाब के तो वो थे मारजा रनवीर सिंग इन्होंने 1 lakh donate किया था पंजाब university को इसके बाद telegraph और postal services भी इन्होंने ही लाई थी state में state में इन्होंने telegraph और postal services भी लाई थी इन्होंने जो export duty थी shawls की उसको भी abolish कर दिया था तो shawls की export duty को भी abolish करने वाले रनवीर सिंग थे और रनवीर सिंग के time ही grade फहमाईन आया था वेली में 1878 से 79 में जो grade फहमाईन आया था वो रनवीर सिंग जी के time आया था तो ये भी पूछ सकते हैं कि किस ruler के time में grade फहमाईन आया था तो वो आया था मारजा रनवीर सिंग जी के time में तो इन्होंने 1856 में गिलगित को re-concord किया था और 1870 में हुन्जा और नागर को भी इन्होंने annex किया था मारजा रनवीर सिंग ने तो ये था रनवीर सिंग जी के बारे में इसके बाद आगे चलते हैं परताप सिंग तो कौन है मारजा परताप सिंग ये picture है मारजा परताप सिंग जी की तो देखते हैं during the time of परताप सिंग the first major step of improvement was taken in 1889 when the जेलम वैली काट रोड the most wonderful mountain road in the world from कोहला to कांसे कोहला to बारमुला was completed it was extended to शिर्नगर in 1897 in 1922 another great highway the बनिहाल काट रोड जो है BC रोड which connected शिर्नगर the summer capital with जमू तो क्या है परताप सिंग जी के time ही जो हमारी स्टेट में रोड की construction वो start हुई मतलब इन्होंने बहुत ही अच्छी तरह से स्टेट में हमारी स्टेट में रोड को explore किया flourish किया रोड को और जो कोहला और बारमुला की जो रोड है इन्होंने अपने टाइम में complete की जो 1897 में extend हुई शिर्नगर तक और 1922 में जो बनिहाल काट रोड है उसको connect किया गया शिर्नगर से जो summer capital है जम्मू और कश्मीर की उसको जम्मू जो winter capital है उसके साथ connect किया तो जम्मू को शिर्नगर से connect करने वाली रोड कौन सी है BC रोड बनिहाल काट रोड तो 1887 में जो state government है उसने करी किया out the first land settlement तो first land settlement कब हुआ था महाराजा परताप सिंग जी के time में as a result जो rights थे of the agriculturist were clearly defined and the state's demand was fixed for 10 years तो जो agriculture से उनके जो rights से उनको fix किया गया, clearly defined किया गया और जो beggars थे और force laborers से beggars और force laborers से in its more objectionable form was abolished तो beggar और force labor थी जो उसको भी abolish कर दिया गया तो यह किस के time में किया गया परताब सिंग जी के time में किया the share of the state was fixed as 30% तो जो state का share है उसको fix कर दिया गया 30% रख दिया गया जो भी gross produce होगी जो revenue collect होगा उसको उन्होंने कितना कर दिया कि वो 30% होगा of the gross produce और जो revenue collect किस मादियम से कर रहे थे वो cash के मादियम से revenue को collect कर दे और model agriculture form was set up in शिर्नगर तो शिर्नगर में एक model agriculture form set up हुआ of the spread of knowledge about scientific method of cultivation तो cultivation के scientific methods को अपनाने के लिए एक modern क्या agriculture form set up हुआ शिर्नगर में और efforts were made to popularize education, education को बड़ावा देने के लिए भी इन्होंने बहुत से efforts किये, in pursuance of the suggestions made in the report 1916 many challenges were made in the system of education, तो education के system में भी many इन्होंने changes लाइ बहुत ही कि education को develop किया जाए state में और number of schools, colleges for both boys and girls were also open तो boys और girls के लिए बहुत से state में colleges भी इन्होंने open किये next देखते हैं one degree college each at Jammu तो एक degree college Jammu में Prince of Wales College established किया 1907 और शिर्नगर में शिरी परताप college वो establish हुआ 1905 में और अमर सिंग technical institute at the later 1914 में establish किया और शिरी परताप technical school वो 1924 में establish किया were made to meet the demands of higher education तो higher education के लिए इन्होंने Jammu और शिर्नगर में different colleges establish किये और 1938 में शिरी परताप college चो शिरी परताप college था with 1187 students on its role तो इस college में 1187 students ने admissionly achieved the distinction of being the second largest college affiliated to the Punjab University तो इन्होंने affiliation कहां से लिए पंजाब यूनिवस्टी से और जिए second largest college था जिसको affiliation मिली थी पंजाब यूनिवस्टी से तो इन्होंने education के लिए बहुत किया colleges इन्होंने establish किये स्टेट में तो जो शिरी परताप college था यह second largest college था जिसको affiliation मिली थी पंजाब यूनिवस्टी से इसके बाद है the construction of smaller channels and several irrigation canals in both province of जमू और कश्मीर तो जमू और कश्मीर में irrigation projects को भी इन्होंने पहुतसान दिया और irrigation canals भी इन्होंने start की जो बनाई जमू और कश्मीर में जो longest और most important canal है वो है रनवीर कनाल जो सबसे बड़ी कनाल है रनवीर कनाल इन जमू में है जो with the total length था 251 miles including that of its tributaries तो उसकी total length कितनी थी 251 miles उसकी जो tributaries थी उसको भी include करके सिर्फ अकेली main canal को नहीं उसकी tributaries को भी मिला के जो जो tributaries उसके साथ बनाई उसकी total length थी 251 miles it was completed in 1911 1911 में ये complete हुई थी हमारी रनवीर कनाल जो जमू जिनाब से आती है जो आरस्पुरा तक जाती है ये आगे रनवीर कनाल इसको complete किया था 1911 में at the cost of कितनी cost में complete की थी 3536714 35,36714 रुपीज में ये कनाल complete हुई थी तो इन्होंने कनाल में भी बहुत सी development की स्टेट में कनाल मनाई इसके बाद इन्होंने hydroelectric power side में भी बहुत काम किया और establish किया मोहरा power project 1907 में जो मोहरा डैम है power project तो ये इन्होंने hydroelectric power project establish किया था 1907 में इसके बाद परताज सिंग left no issues of his own when he died 23rd September 1925 को इनकी death हो गई और इसके बाद इनको succeed किया किसने इनके nephew थे जो महराजा हरी सिंग तो वो इनके बतीजे थे उन्होंने succeed किया जो सन थे राजा अमर सिंग के तो इनको succeed किया इनके जो nephew थे माराजा अमर सिंग जो की बेटे थे माराजा अमर सिंग जी के तो ये था परताब सिंग जी के बार में अब देखते हैं माराजा हरी सिंग के बार में तो ये हैं माराजा हरी सिंग तो इनके बार में देख लेते हैं जो मालजा हरी सिंग थे ये लास्ट रूलर थे जो हमारी प्रिंसली स्टेट है जमू एंड कश्मीर के ये लास्ट रूलर थे ये डोगरा राजपूर थे और इनका बर्थ हुआ था कहां हुआ था अमर महल में हुआ था सेप्टेंबर 23 एटी नैटी फाइफ को इनका बर्थ हुआ था तो इनके जो अंकल थे परताब सिंग उनकी डेथ के बार इन्होंने जो स्टेट है उसका कारबार संभाल लिया था तो ये रूलर बन गये थे जमू एंड कश्मीर प्रिंसली स्टेट के इन्होंने जो प्राइमरी एजुकेशन है उसको प्राइमरी एजुकेशन का कंपल्सरी कर दिया था स्टेट में और इंट्रड्यूज किया था लाज प्रॉबिटिंग चाइल्ड मैरेज तो चाइल्ड मैरेज को रोकने के लिए इन्होंने लाज shipping के लिए जगाएं open कर दी और इन्होंने instrument of accession sign किया था 26 October 1917 को 26 October 1947 को इन्होंने instrument of accession sign किया जब इन्होंने विले कर दिया जो princely state थी जम्मु एड कश्मीर की इंडिया में तो जब 1947 में इंडिया independent हुआ तब जो जम्मु एड कश्मीर थी ये independent state थी और पाकिस्तान के साथ जाना चाहते थे ना इंडिया के साथ ये free रहना चाहते थे लेकिन क्या हुआ कि जब ये अकेले थे तो पाकिस्तान ने मोका दे के attack कर दिया तो फिर ये गे government of India के पास इन्होंने help लेनी चाही तो फिर इन्होंने जो अपनी जम्मू एंड कश्मीर state थी इसको annex कर दिया इंडिया के साथ बिले कर दिया फिर Indian army ने जम्मू एंड कश्मीर में आई और फिर इंडिया और पाकिस्तान की war हुई थी फिर जो जम्मू एंड क अक्तूबर 1947 को साइन किया था instrument of accession यह साइन किया था महारजा हरी सिंग जी ने तो इसके बाद कुछ important उनको वर्क्स किये थे वो देख लेते क्या क्या चीज़े इन्हों लाई थी तो जो जम्मू एंड कश्मीर हाई कोट है इसको इन्होंने लाया था कब 1928 में जो अगर में इन्होंने पास किया था agriculture relief act और land alienation act को भी इन्होंने पास किया था और polyandry को इन्होंने ban कर दिया था state में उसके बाद इन्होंने पास किया था compulsory primary education act को कि primary education compulsory होगी सबके लिए इस act को पास किया था और इनकी death last हुई थी बंबे में 26th April 1961 तो 26 April 1961 को इनकी death हो गई की थी बंबे में तो इन्हें जम्मु और कश्मीर high court constitute किया था कब 1928 को और इस high court में क्या था एक chief justice था और two other judges थे जब जया establish किया था तब one chief justice था और other two judges थे तो इनकी टाइम जो legislative assembly थी उसको कहा जाता था प्राज्य सबाब तो वह इन्होंने establish की थी जिसमें 75 members थे लेजिस इसेंबली में कितने members थे 75 members थे जिसमें जो 33 थे वो elected members थे तो 33 वर elected जिसमें 33 members थे वो elected थे बट होना limited franchise basis तो जो इनकी assembly थी legislative assembly प्रज्य सबा कहा जाता था उसको उसमें 75 members थे तो जो elected members थे 33 वो लेटर उसको increase कर दिया गया कितने में 1939 में 33 से कर दिया 40 members तो 33 members थे और 1939 में उसको कर दिया था 40 members तो यही था महराजा हरी सिंग जी के पारे में तो हमने देख लिया महराजा गुलाब सिंग महराजा प्रताब सिंग महराजा रिनवीर सिंग महराजा प्रताब सिंग और महराजा हरी सिंग तो यह थे important rulers जमु और कश्मेर के इसके बाद अब हमारा next आयता है personality is related to science and technology तो science and technology से जो important personality state की related थी हम उनको देख लेते हैं तो सबसे पहले आयते हैं हमारे रामेश्वर नाथ कोर ब्रमजाई तो कौन है यह यह इंडियन साइंटिस्ट है in the field of human genetics and cancer biology तो यह किस field में है human genetics and cancer biology के में he is the coordinator of the national center of applied human genetics school of life sciences जोहलाल नहरू University New Delhi तो यह इसके coordinator थे national center of applied human genetics के जो school of life sciences में था जोहलाल नहरू University में तो इन्होंने सर्व किया है as a vice chancellor of शिरी माता वैश्णो देवी University तो शिरी माता वैश्णो देवी University जो कट रहा है उसके जे vice chancellor भी रह चुके है रमेश्वर नाथ को बहमजाई तो इसके बाद he was honored with Padamshree Award इनको Padamshree Award भी मिला है by the president of India for his contribution to the fields of science and technology और कब मिला था award यह मिला था 2012 में इनको Padamshree Award भी मिला था and elected fellow of national academy of medical science he has published नहीं articles on his research तो इन्होंने अपनी research में बहुत से articles भी publish किये हैं तो यह थे रमेश्वर नाथ को बैमजाई तो इनका जो यह को थे human genetics और cancer biology के scientist थे और इनको जो Padamshree Award भी मिला था 2012 में तो यह है इनका photo तो अब चलते हैं next है next हमारे है सुभाश काक तो सुभाश काक यह हैं तो देख लेते कौन थे इनका birth हुआ था 26 March 1947 को शिरनगर में यह Indian American computer scientist है और हिंदुत्वा बेस्ट हिस्टोरिकल रिवाजनिस्ट तो यह Indian American computer scientist है he is a regent professor of computer science department के यह professor है आड ओकला हों स्टेट युनिवस्टी स्टील वाटर एंड और ओन्रेरी विजिटिंग प्रोफेसर आफ इंजिनिरिंग आड जवाला नहरू युनिवसिटी में प्रोफेसर रहे चुके हैं ओकला स्टेट युनिवस्टी के स्टील वाटर एंड और ओन्रेरी विजिटिंग प्रोफेसर यह रहे चुके हैं इंजिनिरिंग के आड जवाला नहरू युनिवसिटी में काक ने पभ्लिश की फिलास्फि उफ साइंस ऐंशेंट अस्त्रोनामी एंड हिस्ट्री आफ मैथमेटिक्स काक ने इसके साथ आर्क्यों एस्टोनामी भी पभ्लिश की और एड़ स्कॉलर्स थे जिन्हों ने इनकी थिउरि को रिजेक्ट भी किया entirely उन्होंने reject किया और इसको इनकी जो राइटिंग सी सभी उनको heavily criticized भी किया तो 2019 में जो government of India है उन्होंने इनको पदमश्री अवार्ड भी दिया the fourth highest civilian award in India तो ये important है सुभाज काक क्योंकि ये recent इनको अभी पदमश्री अवार्ड भी मिला है तो ये current affairs section से भी इनका question आ सकता है कि from the following who has been awarded as पदमश्री अवार्ड भाइ government of India in 2019 तो किसको मिला है सुभाज काक को तो ये important है तो इनको पदमश्री अवार्ड मिला था और उनकी death हुई थी 18 June 2017 को ये Indian plasma physicist थे तो ये कौन थे plasma physicist थे he has been the founding director थे ये Indian institute of plasma research and served the institute as the director from 1986 to 2012 तो ये founding director थे Indian institute of plasma research के और इन्होंने as a director रहे ये इस institute में 1986 से 2012 तक ये इस institute के director रहे हैं इनका birth हुआ था 15 January 1948 को कहां हुआ था शिर्नगर में इनका birth शिर्नगर में हुआ था इन्होंने PhD की थी कहां से Indian institute of technology IIT Delhi से in 1966 में इन्होंने PhD की थी and was the first PhD from the Indian institute of technology Delhi तो ये IIT Delhi के first PhD holder थे तो IIT Delhi के first PhD holder कोन थे प्रिदिमान क्रिशन कव तो ये first PhD holder थे IIT Delhi के और इन्होंने जो PhD डिगरी रिसीव की थी at the age of 18 में इन्होंने PhD डिगरी को रसीव किया था falling बीच इसके बाद इन्होंने पोस्ट डॉक्टरेट भी complete किया था at Princeton University से इन्होंने पोस्ट डॉक्टरेट भी किया था और इनको भी पदमश्री अवार्ड से नवाजा गया था इंडिया ज़ फोर्थ हाइस्ट उनर इन 1985-1985 को इन को पदमश्री अवज भी दिया गया था और उसके बार इनको शांति स्वरूब बठनागर अवाड भी दिया गया था 1986 को तो पदमश्री अवार्ड मिला था कभ 1985 को और 86 को इनको मिला था शांति सुगरूब बतनागर अबॉर तो 28 दिसम्बर 2016 को इनको मिला था सुब्रामन्यन चंदरशेकर प्रदाइस और प्लाजमा फिजिक्स फार इस सेमिनाल इनको 28 दिसम्बर को 2016 को क्या मिला था सुब्रामन्यन चंदरशेकर प्रदाइस भी मिला था तो इनको पदमश्री मिला था शांति सुगरूब बतनागर अबॉर इनको मिला था सुब्रामन्यन चंदरशेकर प्रदाइस तो इनको इसके साथ साथ मिला था 2008 में TWS प्राइज भी मिला था 2008 में इनको TWS प्राइज भी मिला था प्रिदीमान कृष्ण काव को तो ये था इनके बारे में तो next चलते हैं, next है हमारे फ्याज A. मलिक, तो कौन है फ्याज A. मलिक ये Indian pharmacologist है cancer biologist है और scientist है at the Indian Institute of Integrative Medical Medicine of Council of Scientific and Industrial Research में ये क्या है scientist है और इन्होंने ये कौन है pharmacologist है और cancer biologist भी है कौन फ्याज A. मलिक His studies involve the identification of signaling, networking conferring resistance to current anti-cancer therapies तो इनकी studies जो है वो इन्होंने studies की है anti-cancer therapies में इन्होंने studies की है और जो उनकी discovery है of new anti-cancer agents hold a number of patients for the processor of processor he has developed तो इनकी जो studies है जो discoveries है anti-cancer की उन्होंने बहुत से जो patients पे इन्होंने use की है for the process he has developed जो इन्होंने डेवलप किया था जो डिपार्टमेंट था biotechnology का of government of India उन्होंने अवाड किया था इनको national bioscience अवाड for career development तो इंडियन department of biotechnology of government of India ने इनको अवाड किया था national bioscience अवाड for career and development तो यह one of the highest Indian science अवाड है इनकी contribution के लिए तो इनकी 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 डेवाड किया था government of India की उन्होंने इनको अवाड किया था कौन सा स्वरन जन्ती fellowship one of the prestigious fellowship अवाड for his advanced research in cancer biology तो cancer biology के लिए इनको स्वरन जन्ती fellowship अवाड भी दिया गया था one of the prestigious fellowship अवाड है for the advanced research in cancer biology 2018 और 14 में इनको यह अवाड मिला था तो कौन थे यह फ्याज ए मलिक तो next देखते हैं next है राजीव मोतवानी तो यह है राजीव मोतवानी तो कौन है यह इनका बर्थ हुआ था मार्श 26 1962 को डेथ हुई थी जून फाइफ 2009 को यह प्रोफेसर थे आफ computer science at Stanford University उस रिसर्च फोकोस अन theoretical computer science है तो यह computer science के प्रोफेसर थे Stanford University में यह वाज अर्लियर advisor and supporter of companies कुछ companies के यह supporter advisor थे जैसे की company आगे Google, PayPal and a special advisor to CQO या Capital तो यह इन companies के advisor भी थे और इनको मिला था गोडेल प्लाइस यह कब मिला था 2001 को he is the recipient of the गोडेल प्लाइस in 2001 तो यह थे राजीव मुतवानी तो अब हमने कुछ science and technology से personalities देख ली आप देखते है personalities later in sports field तो sports personalities कुछ देख लेते हैं important कौन है तो सबसे पहले आयते हैं परवेज रसूल परवेज गुलाम रसूल जारगार तो यह हैं परवेज रसूल आप सब जानते हैं इनको यह इंडियन क्रिकट प्लेयर हैं तो यह इनको अपने IPL में भी देखा होगा और इंडियन टीम में भी यह इन्होंने मैचिस खेले हैं तो यह इंडियन क्रिकट प्लेयर है इनका बर्थ हुआ था फेबरेरी 13 1989 को यह आल राउंडर है फ्राम जमू और कश्मीर तो रसूल जो है यह जमू और कश्मीर टीम के कैप्टन भी है और रेगुलर मेंबर है इंडियन ए टीम के कैप्टन है और रेगुलर मेंबर है इंडियन ए टीम के तो जो रसूल है बादा फर्स्ट क्रिकटर from Jammu and Kashmir to have played IPL तो first cricketer ने Jammu and Kashmir के जुन ने IPL कहला he got his call up for the national team in 2013 तो national team में इनको call मिली 2013 में for the Jambabay tour के लिए ये खेल नहीं पाए और finally इनको ये represent किया इन्होंने national team को Bangladesh tour में जून 15-2014 को इन्होंने first match कहला था मिरपूर में और रसूल कहां से थे हैं बीज बेरा इन अनंतनाग डिष्टगा कश्मिर यहां से हैं परवेश रसूल तो यह हैं परवेश रसूल इसके बाद हम देखते हैं हमारे हैं next मेजराजुदीन वाडू ये फॉर्मर इंडियन फूटबॉल प्लेयर है and is currently assistant coach तो हैदरबाद के यह currently assistant coach है तो यह इंडियन फूटबॉल प्लेयर भी है और द्यूरिंग हिस प्लेइंग डेज वाडू प्लेयर फर क्लब्स सच अज मोहून, बागन, इस्ट बंगाल, सालगो, कार, पूने सिटी, चिनेइन, और मुंबई सिटी के लिए इनोंने फूटबॉल भी खेला है और इनोंने represent किया है एंडियन national team को from 2005 से 2011 में इंडियन national team को रिपर्ज़ेंट किया है इनों 2005 से 2011 को तो मेजरावी दीन वादो कोन है यह हैं इंडियन फूटबॉल प्लेयर इसके बाद आते हैं मिथुन मनास यह Indian first class cricketer है who played for Chinese super kings यह Chinese super kings के लिए खेले हैं as an all-rounder IPL में भी खेले हैं यह right hand batsman है right arm and balls right arm off break and can wicket keep यह wicket keeping भी करते हैं विराट कोली led जो royal challenge बैंक रोर है उन्हें इनको hire किया all-rounder मिथुन मनास को as the assistant coach for IPL 12 तो IPL 12 के लिए इनको assistant coach के लिए hire किया September 2015 में मनास ने join की जमू एंड कश्मीर cricket team for 2015-16 रंजी ट्रोफी सीजन के लिए इन्हों ने जमू एंड कश्मीर की cricket team को join किया 2017 को मनास appoint हुए assistant coach of Indian Premier League Kings 11 पंजाब के यह assistant coach appoint हुए he occupies fourth spot in the list of highest rent gutters in first class first class cricket में highest runners में यह fourth spot है जो पहले तीन है वो कोण है सबसे पहले आ जाते है वसीम जाफर जिनके 11,225 रंस है और इनके रंस कितने 8,554 उसके बाद अमूल मुझमदर आ जाते है उसके बाद आते है देविंदर बुंदेला इसके बाद आते है मितोन मनास जो first class cricket में इनका जो रंक है वो है fourth तो ये थे मितोन मनास के बारे में अब देखते है next शुबम प्रदीब खजूरिया तो ये हैं शुबम प्रदीब खजूरिया इनका बर्थ हुआ था 13. September 1995 95 में यह born हुए थे Indian cricketer हैं जो कहलते हैं Jammu and Kashmir cricket team के लिए तो यह कहलते हैं Jammu and Kashmir cricket team के लिए right hand batsman है यह opening batsman है he played for India under 19 team in 2013 तो 2013 में जो India की under 19 team है उसमें उसका यह हिस्सा रहे है 2013 में became only the second cricketer from Jammu and Kashmir to do so तो Jammu and Kashmir के यह दूसरे cricketer हैं जिन्होंने ऐसा किया है जो under 19 team में खेले हैं तो यह हैं शुबम परदीब खजूरिया तो यह under 19 team के player हैं Indian under 19 team के और Jammu and Kashmir के यह रहने वाले हैं Jammu and Kashmir cricket team में भी यह खेलते हैं तो यह थे शुबम परदीब खजूरिया अब है next चेंड सिंग तो कौन है चेंड सिंग यह Indian sports shooter हैं जिनका birth हुआ था 5th April 1989 को यह डोडा डिस्टर के रहने वाले हैं और इन्होंने जीता था bronze medal at the 2014 Asian Games में इन्होंने bronze medal जीता था in the men's 50 meter rifle 3 position event में इन्होंने bronze medal जीता था he won an individual gold medal in the 7th Asian Airgun Championship in Kuwait तो Kuwait में जो 7th Asian Airgun Champions थी यहां पर इन्होंने gold medal जीता था इन्होंने 6 gold medal जीते हैं 3 individual events में जीते हैं और 3 teams में as a teamwork इन्होंने जीते हैं 3 individual और 3 team events में जीते हैं कब जीते थे 2016 South Asian Games में तो यह थे चेंड सिंग जो डोडा डिस्टर के हैं जमू अन कश्मीर के यह इनकी फोटो है यह हैं चेंड सिंग जो जमू अन कश्मीर से बिलॉंग करते हैं तो फ्रेंड्स यही था आज की इस वीडियो में यह थे कुछ important personalities हमने फर्स्ट पार्ट भी डिस्कस किया और यह second part है important personalities का आई होप आपको सभी clear होगी होगी जो जो important personalities थी जो exam point of view से आ सकती थी वो मैंने दोनुँ वीडियो में डिस्कस कर दी है आई होप आपको वीडियो अच्छे लगी होगी अगर वीडियो अच्छे लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर कोई doubt है तो comment भी किजिएगा और वीडियो को अपने friends के साथ जो जो preparation कर रहे हैं आप अपने friends के साथ अपने WhatsApp, groups में, Facebook में कहीं भी आप वीडियो को share कर दीजिएगा ताकि सबको information मिल जाए और वो भी study कर सकें तो अगर आपने अगर आप Instagram, Facebook और Telegram पे join करना चाते हैं आप जो के study hotspots सर्च कर सकते हैं वहाँ पे आपको daily current affairs मिलेंगे और जो जो नई updates हैंगी वो आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी तो friends अगर आप यह तक आपने चनल को subscribe नहीं किया MCQs हैं फर्स्ट और सेकंड जो मारा topic है उससे तो एप कमेंट कर दीजीगा तो फिर में वीडियो भी लेके आऊंगा MCQs की तो friends यही था आज की discussion में Thank you, have a nice day